Hello friends, welcome to Automation and Robotics YouTube channel. You are with the Tech Talk with Lalitesh. So आज का जो हमारा वीडियो है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। इम्पोर्टेंट इसीलिए है क्योंकि जनरली लोग क्या करते हैं, ड्राइंग बना लेते हैं, लेकिन वो सोचते हैं कि हम लोग प्रिंट आउट अगर निकालना है तो प्रिंटर से प्रिंट आउट कैसे निकालेंगे, या किसी को अगर मेल करना है हमें तो पीडीएफ में ड्राइंग कन्वर्ट कैसे करते हैं, देन उसके बाद मेल कैसे करते हैं या बैकअप कैसे बनाते हैं, उसके बारे में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें। सो होप आपको मेरी प्रीवियस वीडियोस पसंद आ रही होंगी। तो फाइनल अगर देखा जाए तो अगर हमें प्रिंट आउट लेना है तो कैसे लेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले आप कोई भी ड्राइंग बना सकते हैं, एक छोटा सा ड्राइंग design कर सकते हैं, देन उसका प्रिंट आउट कैसे लेते हैं उसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। बहुत सिंपल स्टेप है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले माना कि मैं कुछ लाइनें यहाँ से बना लेता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ से एक पर्टिकुलर डिस्टेंस यानी थाउजेंड एम एम की एक लाइन मैंने यहाँ से ड्रॉ की, इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे। आप इसको राइट क्लिक करके पेन पे जाके जूम भी कर सकते हैं इस तरीके से। एंड आपको एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे लाइन चाहिए तो मैंने एक ऑफसेट हंड्रेड या एक डिस्टेंस ले लिया, देन सेलेक्ट करके यहाँ से आप एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे आप लाइनें ले सकते हैं, राइट। अब मैं चाहता हूँ कि इनके अंदर एक सर्कल बन जाए, तो एक सर्कल ले लिया, कोई भी यहाँ से एक सर्कल आप यहाँ से बना सकते हैं। अब क्योंकि दोनों लाइनों के बीच में सर्कल बनाना है तो मैंने आपको बताया था टू पॉइंट सर्कल, तो सर्कल पे जाएंगे, देन उसके बाद आपको क्या करना है, टाइप करना है टू पॉइंट सर्कल। देन उसके बाद आप आ, एक तो फर्स्ट पॉइंट आप यहाँ से ले लेंगे, देन सॉरी एक बार यहाँ सर्कल पे जाएंगे, देन उसके बाद आप जाएंगे सीधे टू पॉइंट सर्कल पे, टू पी। देन उसके बाद आपको फर्स्ट पॉइंट लेना है, देन सेकंड पॉइंट आपको लेना है, तो ये मेरा टू पॉइंट सर्कल हो गया। अब मुझे इसके कॉपी करने हैं C O, then select this enter, then आप यहाँ से सिलेक्ट करके और यहाँ पर आप पेस्ट कर सकते हैं जितने भी सर्कल्स की आपको रिक्वायरमेंट है। या आप क्या कर सकते हैं, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर सर्कल मुझे चाहिए तो मैंने आपको बताया था कि आप एरे कमांड यूज कर सकते हैं, तो ए आर पे जाएंगे। बिकॉज फ्रेंड्स देखिए जितनी भी मैंने आपको कमांड्स बताई हैं अभी तक वो सारी कमांड्स का आपको यूज करना है तब जाके एक ड्राइंग बनती है। तो मैं एक रैंडम कुछ भी बना रहा हूँ जिसको कि मुझे बताना है आपको कि आप प्रिंट आउट कैसे लेंगे। एरे पर गए, देन मैंने सेलेक्ट ऑब्जेक्ट देन एंटर किया, तो मेरे को क्या चाहिए, रेक्टेंगुलर एरो चाहिए, एरे चाहिए, तो मेरे को कॉल रो एक ही चाहिए लेकिन कॉलन मुझे करीब करीब यहाँ पर आठ चाहिए, तो एट कॉलन आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। देन एंटर करेंगे तो एट यहाँ पर आपको बेसिकली एट एंटर, ये आप देख सकते हैं एट नहीं चाहिए या सिक्स चाहिए मेरे को, सिक्स मेरे पास यहाँ पर आ गए। तो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे यहाँ पर हमारे पास एरे क्रिएट होके आ गए, राइट। तो इसी तरीके से अगर आप चाहते हैं कि मैं और भी लाइनों के बीच में एरे ले लूँ तो एरे कमांड है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कंट्रोल जेड वापस जा रहा हूँ, मैं फिर से एरे कमांड पे जा रहा हूँ, then select object, then enter और उसके बाद रेक्टेंगुलर एरे। तो मैं क्या करने जा रहा हूँ कि मेरे को एग्जैक्टली करना क्या है कि रो एक ही चाहिए। आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, रो आप यहाँ से एक सेलेक्ट कर लीजिए और ये मैंने सिक्स यहाँ से आप असाइन कर दीजिए। तो इस तरीके से ये मेरा यहाँ पे आ गया। एंड अब क्या करना है, मुझे कॉपी करना है तो C O copy and select all the circle, enter and base point select करके आप यहाँ पर पेस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर अब ये ऑर्थो ऑन है क्योंकि हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल पे आप जा सकते हैं और आप यहाँ से पेस्ट कर सकते हैं, राइट। तो अब अगर आपको प्रिंट आउट लेना है तो कैसे लेंगे, या रेक्टेंगल बनाना है तो मैंने यहाँ से एक दो यहाँ से रेक्टेंगल ऐसे बना लिए। तो मुझे कॉपी करना है तो copy C O enter then select object और यहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं, राइट। और तो ऑफ कर देंगे तो आप किसी भी एंगल में कॉपी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब मुझे क्या करना है, आप कुछ भी बना सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब मुझे क्या करना है, प्रिंट आउट लेना है इसका। तो प्रिंट आउट लेने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है कि आप या पीडीएफ में कन्वर्ट करना है तो सबसे पहले ड्राइंग आप बना लेंगे, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊपर एक ऑप्शन जाना है सीधे फाइल में, देन यहाँ पर एक ऑप्शन है प्रिंट, प्रिंट में जाना है और प्रिंट में एक ऑप्शन आता है प्लॉट, तो प्लॉट में जाना है। प्लॉट में जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप कुछ और ऑप्शन देख पा रहे होंगे, प्लॉट मॉडल। तो पेज सेटअप आपको यहाँ से करना है, राइट। तो प्रिंटर या प्लॉटर में जाएंगे और यहाँ पर आपको पहले ये करना है कि करना क्या है, कोई प्रिंटर से प्रिंट निकालना है तो प्रिंटर सेलेक्ट करना है, या आप चाहते हैं कि नहीं केवल मुझे पीडीएफ में कन्वर्ट करना है तो सबसे लास्ट से में आप देखेंगे या ड्राइंग टू पीडीएफ में मेरे को कन्वर्ट करना है। जनरली हम पहले क्या करते हैं, पीडीएफ में कन्वर्ट करते हैं, तो पीडीएफ में कन्वर्ट होने के बाद इजीली प्रिंट आउट निकाला जा सकता है। तो मैंने ये सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद अब बात ये आती है कि आप किस पेपर पे इसको प्रिंट करना चाहते हो। तो यहाँ पे कई तरह के पेपर्स हैं, तो आपका जनरली जो यूज करते हैं आप लोग वो होता है ए फोर साइज का पेपर होता है। तो आप यहाँ से क्या करेंगे, ए फोर साइज का पेपर ले लेंगे। तो ए फोर साइज यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, तो विथ एंड हाइट आपकी अलग-अलग हो सकती है। तो मैंने ये वाला पेपर ले लिया जो कि विथ एंड हाइट का। देन उसके बाद क्या करना है, प्लॉट एरिया, यानी प्लॉट का मतलब है कौन सा एरिया, क्योंकि पेज तो वर्क स्पेस तो काफ़ी बड़ा होता है AutoCAD में, लेकिन मुझे कौन सा एरिया प्लॉट करना है उसको आपको सिलेक्ट करना होगा। तो व्हाट टू प्लॉट में यहाँ पर कई सारे ऑप्शन है, तो आपको सिलेक्ट करना है विंडो।
विंडो मतलब है कि विंडो पे आप जाएँगे और विंडो पे जाने के बाद आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे किस कॉर्नर से किस कॉर्नर तक हमारा प्रिंट होना चाहिए। तो मैंने यहाँ से ये सिलेक्ट किया, देन इस तरीके से सिलेक्ट किया एंड उसके बाद मैं, इसका मतलब यह है कि मैंने सिलेक्ट कर लिया जो भी मुझे प्रिंट कराना है। प्रिंट कराने के बाद अब जब आप प्रिंट कराएँगे तो हमारा कहाँ से बेसिकली ऑफसेट कितना होना चाहिए, तो मैं चाहता हूँ सेंटर में प्लॉट हो। सेंटर मतलब है कि एक पेपर पे सेंटर में प्लॉट होना चाहिए। देन प्रीव्यू पे जाके आप देख सकते हैं कैसा दिखाई देगा। तो इस तरीके से यहाँ प्रीव्यू आ रहा है। तो अगर प्रीव्यू ठीक है तो आगे बढ़ जाइए, अगर ठीक नहीं है तो आप फिर से वापस आएँगे। तो एस्केप की प्रेस कर रहा हूँ तो मैं फिर से वापस आ गया, राइट। तो अभी प्रीव्यू ना करके मैं चाहता हूँ कि इसको पीडीएफ में कन्वर्ट कर लूँ। तो मैंने ऊपर ड्राइंग टू पीडीएफ कर रखा है, सारा कुछ आपने किया, सेंटर द प्लॉट किया, देन उसके बाद ओके करेंगे तो ये पूछ रहा है कि आप इसको कन्वर्ट किस नाम से करना चाहते हैं। तो माना पहले तो आप यहाँ से पास सेलेक्ट कर लीजिए, मैंने कहा डेस्कटॉप पे करना चाहता हूँ और डेस्कटॉप पे किस नाम से होना चाहिए नाम मेंशन कर सकते हैं। तो प्रिंटिंग ड्राइंग के नाम से मैंने क्या किया, एक पीडीएफ में जो कि फाइल टाइप है इसको सेव कर रहा हूँ। तो यानी अब मेरा जो भी ड्राइंग है AutoCAD का वो मेरा कन्वर्ट हो रहा है पीडीएफ में और डेस्कटॉप पे सेव हुआ। ये बेसिकली ओपन हो गया। आप इसको क्लोज करके दोबारा डेस्कटॉप पे जाके देख सकते हैं। तो ये प्रिंटिंग ड्राइंग के नाम का हमारा एक ड्राइंग ओपन हो रहा है। इस तरीके से मैंने यहाँ से जो ड्राइंग है वो ओपन किया, देन उसको स्पेसिफाई किया। तो इस तरीके से देन फिर आप फाइनली कंट्रोल पी जाके आप इसका प्रिंट आउट आप क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले ड्राइंग को हमें क्या करना होता है, कन्वर्ट करना होता है और कन्वर्ट करने के बाद पीडीएफ में मुझे आ, दिखाना होता है। उसके बाद आप इस पीडीएफ को मेल कर सकते हैं, प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, जो करना है वो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम क्या करते हैं, बेसिकली AutoCAD software में जो भी आपको design कर रहे हैं उसका प्रिंट आउट निकालते हैं। तो होप रियली आपको ये वीडियो मेरा पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि जो भी वीडियो अपलोड होंगे उसका अपडेट आपको प्रॉपरली मिलता रहे। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि different different tools and different different हमारी कमांड्स कैसे यूज करते हैं AutoCAD 2 डायमेंशन 2D में, उसके बारे में आप लोग लर्न कर रहे हैं। तो अब एक अच्छी सी ड्राइंग आप खुद भी design कर सकते हैं, बना सकते हैं और उसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। So thanks for watching my videos. आगे और भी वीडियोज आएंगी, सो लगातार कनेक्ट रहिए। तो thanks for watching my videos, thank you.